नमस्कार प्यारे साथियों, मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे और हमारी बातचीत चल रही थी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि PYQ सीरीज की। आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। और हम जो है क्या देख रहे हैं, हम यहाँ पर कक्षा 12वीं के लिए भौतिकी विषय के लिए परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। मिशन 2023 के नाम से जो हमारा ये एग्जाम सीरीज चल रहा है, ये आपको हमारे एप्लीकेशन में भी दिखाई देगा। और अगर आप एप्लीकेशन से जो है ये सारी चीज़ें पढ़ रहे होंगे तो आपको एडिशनल सपोर्ट मिलेगा, जो कि शॉर्ट नोट्स हैं, माइंड मैप हैं, आप अपनी तैयारी बिल्कुल पुख्ता कर सकते हैं। तो हम लोगों की बातें जो है चल रही थी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। हम हर बार जो है पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों के बारे में जो है चर्चा करते हुए आ रहे हैं, ताकि जो है हम आ, ये भी चीज़ें जान पाएँ कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं हमसे। इस सिलसिले में पिछले वीडियो में हम लोगों ने चल कुंडली धारा मापी यानी कि गैल्वेनोमीटर के बारे में पढ़ा। और अब हमारा एक प्रश्न है, और ये प्रश्न क्या है यहाँ देखिए। यहाँ पर ये आंकिक प्रश्न कहता है धारा मापी का जो प्रतिरोध है, तो धारा मापी का प्रतिरोध इसे हम आर जी के नाम से जानते हैं और ये 50 ओम का है, ठीक है। अब जब उसमें जो है शून्य दशमलव शून्य एक एम्पियर मतलब आई जी का मान जो है हो जाता है शून्य दशमलव शून्य एक एम्पियर। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि इसको जो है इसमें जो है उसको पूर्ण स्केल विक्षेप प्राप्त हो जाता है, लेकिन हमें इससे क्या नापना है, पहला है कि हमें इससे पाँच एम्पियर का जो है पाँच एम्पियर के परास का अमीटर बनाना है। मतलब जो है हमको जो है आई का मान ले लेना है, आई बराबर पाँच मीटर, पाँच, पाँच एम्पियर। अब जो है पाँच एम्पियर का करंट नापने के लिए इसमें किस शंट रेजिस्टेंस कितना लगाया जाए, ये पहला हो गया जब हमको अमीटर बनाना है। क्या क्या बनाना है, यहाँ पर अमीटर की बात चल रही है। इसी प्रश्न में जो है दूसरा हिस्सा जो है आपसे पूछता है कि यहाँ पर यदि हमें पाँच वोल्ट का जो है विभव नापना है, तब ऐसे केस में आर वी निकालना है, जो कि क्या है, ये जो है वोल्ट मीटर के लिए है। तो इन दोनों प्रश्नों को देखने के लिए सबसे पहले हम अपना थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। हमारे पास में उपलब्ध जानकारियाँ क्या है, यहाँ देखिए। यहाँ ये है कि जब भी जो है हमारे पास में एक गैल्वेनोमीटर होता है और उसे हम अमीटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं, अमीटर में बदलना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर इस तरीके से शंट रेजिस्टेंस लगाते हैं आर एस, और ये शंट रेजिस्टेंस का मान इतना कम होना चाहिए कि अधिकतम धारा यहाँ से निकल जाए और गैल्वेनोमीटर सुरक्षित रहे। ऐसी स्थिति में हमारे पास में सूत्र है आर एस बटा आर, आर एस बटा आर जी बराबर आई जी बटा आई, आई जी बटा आई एस, या फिर जो है हम लोग बोल सकते हैं कि आर एस बराबर आर एस बराबर आई जी गुणा आर जी और बटे में आई एस. इस सूत्र को हम एक और तरीके से लिख सकते हैं ताकि जो है हमारे लिए काम आसान हो जाए, और ये है आर एस बराबर आई जी गुणा आर जी और बटा आई ऋण आई जी, क्योंकि आई ऋण आई जी जो है I S के बराबर होता है। अब यहाँ पर जो है हमें मान लिखना है, तो हम मान लिखेंगे आई जी का मान कितना है शून्य दशमलव शून्य एक एम्पियर, आर जी का मान कितना है पचास, पचास ओम। उसके बाद में आई हमको कितना चाहिए पाँच एम्पियर का जो है हमको करंट नापना है, तो आई का मान हो जाएगा पाँच एम्पियर और जी आई जी का मान शून्य दशमलव शून्य एक है तो ऋण शून्य दशमलव शून्य एक। अच्छा, ये जो संख्या है वो इतनी छोटी है कि पाँच के मान में फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो इस तरीके से जो है हम क्या देख सकते हैं, इसको अप्रॉक्सीमेटली हम लिख सकते हैं पचास और गुणा शून्य दशमलव शून्य एक और बटे में जो है हम यहाँ पर पाँच, तो देखिए पाँच एकम पाँच, पाँच दहम पचास, और यहाँ से हो गया देखिए दस का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव एक ओम का अगर हम प्रतिरोध शंट में लगाते हैं यहाँ पर, तो हमको जो है इसके परास को परिवर्तित करने के लिए सफिशिएंट जो है मिल जाएगा। अब अगली बात करते हैं वोल्ट मीटर का काम कैसे होता है। तो भैया वोल्ट मीटर बनाने के लिए हम पहले गैल्वेनोमीटर लेते हैं और इसी में हम श्रेणी क्रम में जो है आर वी यानी कि शंट रेजिस्टेंस को लगा देते हैं और ये वोल्ट मीटर की तरह कार्य करता है। अब यहाँ पर जो है इसके लिए हमारे पास सूत्र है आर वी का मान बराबर आर, यहाँ पर है वोल्टेज परास वी बटा आई जी ऋण आर एस, ठीक है। अब यहाँ पर जो है वोल्टेज कितना चाहिए हमको, हम लोगों ने प्रश्न देखा है तो पाँच, पाँच वोल्ट जो है हमें नापना है बटा शून्य दशमलव शून्य एक और यहाँ हो जाएगा ऋण पचास और ये मान हो जाएगा आर वी का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम इसको और क्या लिख सकते हैं, आप ध्यान देखिए गणित में यह हम कभी कभार यहाँ पर गलती कर बैठते हैं। जब भी हमको दशमलव वाली संख्या को बदलना होता है तो हम क्या करते हैं, देखिए शून्य दशमलव शून्य एक, जब भी हमको यहाँ पर ये जो दशमलव है इसके बदले हम एक लिखेंगे और इसके बाद में जितने अंक हैं उतने शून्य बढ़ा देंगे, तो शून्य दशमलव शून्य एक को हम एक बटा सौ भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा पाँच बटा एक बटा सौ। आप जो है मान लीजिए इसको पाँच बटा एक लिख लेते हैं और ऋण पचास हो जाएगा। अब देखिए हमारे पास में अगला सूत्र क्या है, ए बटा बी और पूरे का बटा सी बटा डी। जब हम ये करते हैं तो हमारे पास आता है ए बटा बी गुणा डी बटा सी, ये जो है सूत्र है। तो इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा पाँच बटा एक गुणा सौ बटा एक और ऋण पचास, तो ये हो जाएगा पाँच सौ ऋण पचास और ये हो जाएगा चार सौ पचास ओम। और ये किस चीज़ का मान निकला, ये मान हम लोगों ने आरवी का निकाला है। तो यदि जो है हमें, यदि हमें वोल्ट मीटर को, सॉरी गैल्वेनोमीटर को पाँच एम्पियर धारा मापने वाला अमीटर में बदलना है तो हमें एक प्रतिरोध, शंट प्रतिरोध लगाना पड़ेगा जिसका मान बहुत कम होगा, शून्य दशमलव एक ओम, और ये इसे हम इसके समांतर क्रम में लगाएंगे। वहीं जब हमें पाँच वोल्ट नापने वाला वोल्ट मीटर बनाना है तो गैल्वेनोमीटर के श्रेणी क्रम में हम एक प्रतिरोध, शंट प्रतिरोध लगाएंगे जिसका मान चार सौ पचास ओम होगा। इस प्रश्न से आप दो और उत्तर जान सकते हैं। क्या कि एक आदर्श जो प्रतिरोध, मतलब एक आदर्श अमीटर होता है उसमें जो शंट रेजिस्टेंस लगा होता है यानी शंट प्रतिरोध लगा होता है उसका मान नगण्य या फिर बहुत कम होता है। उसके विपरीत एक आदर्श वोल्ट मीटर वो वोल्ट मीटर है जिसमें गैल्वेनोमीटर के साथ में हम श्रेणी क्रम में एक शंट प्रतिरोध लगाएंगे और इस शंट प्रतिरोध का मान अनंत या फिर बहुत ज़्यादा होता है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं चार सौ पचास ओम। तो इस प्रकार से हम लोगों ने आंकिक प्रश्न भी देखे। आने वाले वीडियो में आप कुछ और प्रश्न देखेंगे और ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।